आपका खाता bank of baroda के अंदर में है और आप लोग अपने पासबुक को ऑनलाइन तरीके से डाउनलोड करना चाहते हैं, then आज का वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में आपसे बताने वाले हैं कि किस तरीके से आप लोग अपने bank of baroda के पासबुक को ऑनलाइन तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। उससे पहले गाइस, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा सकते हैं। अपने bank of baroda के पासबुक को ऑनलाइन डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल या लैपटॉप के अंदर क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पे आपको सर्च करना है bank of baroda. Bank of baroda search करने के बाद में bank of baroda का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो आपको सबसे ऊपर में देखने को मिल जाता है, तो इसको आपको यहाँ से ओपन कर लेना है। bank of baroda के ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन करने के बाद में आपको अपने मोबाइल के अंदर साइड में जो थ्री डॉट देखने को मिलता है उस पर क्लिक करके डेस्कटॉप साइट को इनेबल कर लेना है। अगर लैपटॉप है तो कोई नेसेसरी नहीं है, ठीक है। उसके बाद में आपको साइड में एक लॉगिन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद में थोड़ा सा यहाँ पे जूम करना है, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है बॉबल इंटरनेट बैंकिंग, तो इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद में आप लोग अपने इंटरनेट बैंकिंग के लॉगिन सेक्शन में आ जाते हैं। यहाँ पे आपको अपना इंटरनेट बैंकिंग का यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल देना है। पहले यूज़र आईडी मांगा गया है तो उसको डालते हैं यहाँ पे। यूज़र आईडी को डालने के बाद में यहाँ से आपको लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यूज़र आईडी को डाल के लॉगिन करने के बाद में आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल देना है जो आपके अकाउंट के साथ रजिस्टर होगा। उसके पहले आपको नाइन वन लगा देना है जो कि इंडिया का कोड है, ठीक है। मोबाइल नंबर को डालने के बाद में यहाँ से आपको कंटिन्यू कर देना है। कंटिन्यू करने के बाद में जो आपके मोबाइल पे ओटीपी आया गया होगा उसको आपको यहाँ पे डाल देना है। ओटीपी को डालने के बाद में यहाँ से आपको कंटिन्यू कर देना है। कंटिन्यू करने के बाद में अब आपको यहाँ पे अपना पासवर्ड डाल देना है जो आपका इंटरनेट बैंकिंग का होगा। इंटरनेट बैंकिंग का पासवर्ड को डालने के बाद में नीचे में जो आपको कैप्चा कोड देखने को मिल जाता है उसको आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद में लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में आप लोग अपने इंटरनेट बैंकिंग के अंदर लॉगिन हो जाते हैं। यहाँ पे आपको ऊपर में अकाउंट्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ से मोर डिटेल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद में यहाँ से अकाउंट समरी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इतना करने के बाद में कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। उसके बाद में आपको नीचे में अपना अकाउंट नंबर, उसके बगल में अवेलेबल बैलेंस देखने को मिल जाता है। उसके बगल में आपको एक थ्री डॉट देखने को मिलता है, तो इस थ्री डॉट पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ से आपको क्या करना है कि जनरेट अकाउंट स्टेटमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करना है।
जनरेट अकाउंट स्टेटमेंट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद में आपका यहाँ पे स्टेटमेंट हाल फिलहाल का जनरेट हो जाएगा। उसके बाद में आपको यहाँ से नीचे में डाउनलोड के सेक्शन में तीन ऑप्शन देखने को मिलता है, ठीक है। आप जिस भी फाइल फॉर्मेट पे अपने जो है कि स्टेटमेंट को डाउनलोड करना चाहते हैं उसमें कर सकते हैं। तो हम लोग को पीडीएफ करना है, इसलिए हम लोग यहाँ से बीच वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे जो कि पीडीएफ का है। उसके बाद में यहाँ पे आपका डाउनलोड स्टार्ट हो जाएगा। चलिए हम लोग इसको ओपन करते हैं अपने ड्राइव की मदद से। उसके बाद में आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं हमारा पासबुक यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। ऊपर में आप लोग देख सकते हैं जो बैंक की तरफ से पासबुक मिलता है उस पर भी आपका अकाउंट डिटेल होता है, नीचे में आपका स्टेटमेंट होता है, ठीक है। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर में हमारा अकाउंट डिटेल है, नीचे में हमारा ट्रांजैक्शन हिस्ट्री या स्टेटमेंट है। तो कुछ इस तरीके से आप लोग अपने bank of baroda के पासबुक को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।